Hello friends, welcome to ABHI CLASSES. मैं रंजीत कुमार आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोग के लिए क्लास टेंथ जो एनसीईआरटी के हम लोग लेके आए अध्याय एट जीव में जनन कैसे करते हैं, और यहाँ पे हम लोग देखेंगे बॉक्स के क्वेश्चन। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। इनके पहले दो पार्ट हम अपलोड कर चुके हैं जो कि ये अध्याय के समीक्षाएं थे। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन था DNA प्रकृति का प्रजनन में किस क्या महत्व है, DNA का जो है प्रजनन में क्या महत्व है। तो DNA के अणुओं में आनुवांशिक गुणों का संदेश होता है जो जनक से संतति पीढ़ी में जाता है। अतः जनन की मूल घटना DNA की प्रतिकृति बनना है। तो ये आपको यहाँ तक समझ में आएगा। जनन कोशिका में विभिन्न रासायनिक क्रिया द्वारा DNA की दो प्रतिकृतियां बनाती है जो एक दूसरे से कुछ अलग हो सकती है। इसके बाद DNA की प्रतिकृतियां विलग हो जाती है और परिणामतः एक कोशिका विभाजित होकर क्या होती है, दो कोशिका में विभक्त हो जाती है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया, दो कोशिका बनाती है। तो ये था DNA का क्या महत्व था। अगला क्वेश्चन हम लोग का आता है जीवों में सतत, जीवों में सतत स्पीच का क्या बनना है, इसके बारे में हम लोग देखें। जीवों में विभिन्नता स्पीसीज के लिए तो लाभदायक है परंतु वैशिष्ट्य के लिए आवश्यक नहीं, क्यों? तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं किसी भी जीव में DNA उसकी शारीरिक संरचना तथा विकास के लिए उत्तरदायी होता है। किसी भी जीव के लिए DNA जो होता है उसके शरीर की संरचना और विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसी के कारण वह अपने आप को किसी भी वातावरण में रहने योग्य बना पाता है। जैसे वातावरण में अनेक परिवर्तन ऐसे भी होते हैं जो जीवों के नियंत्रण से बाहर होता है, जो कि जीव अपना क्या करते हैं, नियंत्रण नहीं कर पाते, उससे बाहर होते हैं। जैसे पृथ्वी का ताप कम या अधिक होना, बहुत अधिक वर्षा का होना आदि। इन अवस्थाओं में समशिष्ट का संपूर्ण विनाश भी, भी संभव हो सकता है। मतलब कि सारा जो पूरा वो विनाश हो सकता है, पूरा शरीर बोल सकते हैं, एक जो शरीर होता है वो विनाश हो सकता है, संरचना जो होती है। परंतु यदि यदि जीवों में विविधता होगी तो इनमें से कुछ ऐसे भी जीव होंगे जो क्या होने वाले वातावरण के परिणाम के बावजूद भी वो क्या होंगे, वो बचे रहेंगे, मतलब कि उसका शरीर का विनाश नहीं होगा। तो वो कैसे होगा? तो ऐसे संपूर्ण समशिष्ट विनाश नहीं होगा तो परंतु इस प्रकार की विभिन्नता वैशिष्ट के उत्तरदायी के लिए आवश्यक नहीं है, ठीक है, उत्तरजीविता के लिए आवश्यक नहीं है। तो ये था आपका स्पीसीज के लिए। तो अगला मेरा क्वेश्चन आता है विखंडन से किस प्रकार जो बहु द्विखंडन जो है बहुखंडन से किस प्रकार अलग है, भिन्न हम लोग को दिखाना है। तो ये मेरा क्वेश्चन था। तो द्विखंडन तथा बहुखंडन में विभिन्नता अगर हम लोग देखा जाए तो द्विखंडन और बहुखंडन दोनों को हम लोग एक कॉलम बना लिए, जैसे कि इनमें से जनक केंद्रक दो भागों में विभाजित होता हो जाता है, जैसे कि हम आपको बताए थे। लेकिन बहुखंडन में क्या होता है, इसका केंद्र अनेक भागों में विभाजित हो जाती है। क्लियर। इनमें से एक जनन से दो संतति का जन्म हो सकता है, लेकिन इनमें से क्या होता है, बहुखंडन में एक जनन से अनेक संततियों का जन्म हो सकता है। जैसे कि इसमें प्रोटोजोआ अमीबा आता है, इसमें प्लाज्मोडियम, जो कि हम आपको पहले बता चुके हैं। यह विखंडन अनुकूल परिस्थितियों में होता है और यह विखंडन प्रतिकूल परिस्थितियों में होता है। तो चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, बीजाणु द्वारा जनन से जीव किस प्रकार लाभ लाभान्वित है। तो देखिए आपको देखिए बीजाणु द्वारा जनन से जीव प्रतिकूल परिस्थितियों में भी जनन कर सकते हैं, आपको पता है, क्योंकि बीजाणु के चारों ओर मोटी भित्ति होती है जो प्रतिकूल परिस्थितियों में भी इसकी रक्षा करती है। इस प्रकार के जनन में बीजाणुधानी में अनेक बीजाणु उत्पन्न होते हैं जो कि एक बार में अंकुरित हो जाते हैं और इस प्रकार से एक बार ही अनेक जीव उत्पन्न हो जाते हैं। तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं बीजाणु क्या होता है। देखिए बीजाणु में जो होता है ना, बहुत सारे उत्पन्न होते हैं। यहाँ पे बीजाणु धानी में क्या होता है, बहुत सारे बीजाणु उत्पन्न होते हैं और वो एक साथ क्या होता है, बार बार वो एक बार में क्या होता है, सारे क्या अंकुरित हो जाते हैं और इस प्रकार से वो क्या करते हैं, अनेक जीव का उत्पन्न कर सकते हैं। तो ये था। अगला क्वेश्चन अगर यहाँ पे देखा जाए, पांचवा नंबर मेरा ये क्वेश्चन है। तो अगला क्वेश्चन आता है कि क्या आप कुछ, क्या आप कुछ कारण सोच सकते हैं जिससे पता चलता है कि जटिल संरचना वाले जीव पुनरुद्भवन द्वारा नई संतति उत्पन्न नहीं कर सकते हैं? आप कुछ सोच सकते हैं। तो देखिए हाइड्रा और प्लेनेरिया जैसे सरल जीव पुनरुद्भवन द्वारा नई शक्ति उत्पन्न करने में सक्षम है। पुनरुद्भवन की प्रक्रिया में शरीर के अंगों से ही नए जीव का गठन होती है। आपको पता है पुनरुद् प्रक्रिया में क्या होता है, शरीर के अंगों से ही क्या करता है, एक नए जीव का आ, ये नए जीव का गठन होता है या तो निर्माण होता है। सरल जीव इस विधि का उपयोग कर सकते हैं क्योंकि उनका शरीर समान कोशिकाओं से बना है। अगर कोई भी सरल जीव है तो वो क्या करते हैं, वो अपना मतलब कि पुनरुद्भवन द्वारा वो क्या कर सकते हैं, एक नए जीव का उत्पन्न कर सकते हैं, क्योंकि उसका जो कोशिका होता है वो एक ही मतलब एक ही कोशिका से बना होता है। लेकिन अगर अगर हम लोग बोला जाए और शरीर के किसी भी हिस्से को वो एक नए नए शरीर का विकास किया जा सकता है किसके द्वारा, पुनरुद्भवन के द्वारा। परंतु जो जटिल जीव होता है ना, तो जटिल जीव के सभी अंग क्या कहते हैं, उनके शरीर के प्रणाली के साथ जुड़ा होता है, इसका इकाई रूप से मिलकर काम करते हैं। जैसे कि हमारा मानव का शरीर के अलग अलग उसका इकाई अंग है, जैसे हाथ पैर, लेकिन वो जो तो इसमें क्या होगा, इस, इसका जो संरचना होगा तो नहीं कर सकता है, इसलिए पुनरुद्भवन द्वारा के नई संतति उत्पन्न नहीं कर सकता है। कौन? जो कि जटिल जटिल जीव प्रणाली है तो वो नहीं कर पाएगा। वे केवल क्या त्वचा, मांसपेशियां, रक्त आदि इस सब का पुनरुद्भवन कर सकता है, मतलब उसका ही कर सकता है, जो मतलब कि मांसपेशियां, त्वचा या इस सब का रक्त का पुनरुद्भवन कर सकते हैं। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया। तो अगला यहाँ पे देखते हैं छठा क्वेश्चन आता है, कुछ पौधे को उगाने के लिए कायिक प्रवर्धन का उपयोग किया जाता है, क्यों? तो आपको पता है कायिक प्रवर्धन क्या होता है, हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए केला, संतरा, गुलाब, चमे, चमेली, ये सब क्या होता है जो बीज उत्पन्न नहीं कर सकता, जैसे कि ये सब में बीज उत्पन्न नहीं होता है, को उगाने के लिए क्या जाता है, जो कि मतलब उसका क्या होता है, इस सब का क्या होता है, पौधे का जो उपयोग करता है, क्योंकि ये तो बीज उत्पन्न तो नहीं करता है, तो इस ये सब चीज में क्या होता है, कायिक प्रवर्धन का उपयोग किया जाता है उगाने के लिए। इस विधि में उगाए गए पौधे में बीज द्वारा उगाए पौधों की अपेक्षा पुष्प एवं फल कम समय में लगने लगते हैं। ये सब क्या होता है, अगर इसके कायिक प्रवर्धन के द्वारा अगर हम लोग उपयोग करेंगे, मतलब कि अगर इसको लगाया जाएगा पौधा या तो उपयोग में उगाया जाएगा, तो इसमें क्या होगा, कम समय में ही क्या पुष्प आ जाएगा, फल आ जाएगा। तो इस प्रकार के उत्पन्न सभी पौधे आनुवांशिक रूप से क्या जनक पौधे के समान ही होते हैं, जिस तरह का जनक पौधा उसी प्रकार करता है, अगर इस प्रकार कायिक प्रवर्धन द्वारा अगर हम लोग उगाएंगे तो। क्लियर। अगला क्वेश्चन आता है कि DNA की प्रतिकृति बनना जनन के लिए आवश्यक क्यों क्या? DNA आपको पता है डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है इसका नाम। तो क्या जनन की मूल घटना DNA की प्रतिकृति बनना है, क्योंकि कोशिका के केंद्रक में पाए जाने वाले गुणसूत्र DNA के अणु अणुओं में आनुवांशिक गुणों का संदेह होता है, जो जनक के संतति पीढ़ी में जाता है और DNA में प्रोटीन संश्लेषण हेतु सूचना भी निहित होती है। ये आपको पता होना चाहिए। विभिन्न रासायनिक प्रक्रियाओं द्वारा DNA की दो प्रतिकृति बनती है, जो कि हम पहला क्वेश्चन में आपको समझाने की कोशिश किए थे कि वहां पे जो DNA के द्वारा क्या दो प्रतिकृति बनती है। अगर यहाँ पे हम लोग अगला क्वेश्चन देखा जाए तो देखिए परागण क्रिया निषेचन से किस प्रकार भिन्न है। परागण क्रिया जो है निषेचन से किस प्रकार अलग है। आपको पता होगा कि जो परागण कणों का जो किसी माध्यम जैसे कि जैसे कीट, पक्षी या वायु, इसके द्वारा क्या होता है, परागकोश से वर्तिकाग्र तक हस्तांतरित को परागण कहते हैं। वर्तिकाग्र से जैसे परागकोश से क्या होता है, वर्तिकाग्र तक हस्तांतरण होना, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, परागण कहते हैं। जबकि पौधे में नर युग्म तथा मादा युग्म के संगलन द्वारा युग्मज बनने को निषेचन कहते हैं। ठीक है, परागण के पश्चात ही निषेचन होता है। परागण के पश्चात ही क्या होता है, निषेचन होता है। इसमें नर और मादा दोनों भाग लेते हैं और उसमें क्या होता है, वो जो किसी वो माध्यम के द्वारा क्या था, परागकोश से वर्तिका तक पहुंचती है। जैसे कि हो सकता है कि कोई कीट वहां से पराग परागकोश से और को उसका उठा लिया, उसके बाद क्या होगा, जिसे वर्तिका तक पहुंच के स्थानांतरण करने का काम करता है। ये कीट या पक्षी द्वारा होता है। तो चलिए अगला क्वेश्चन होता है अगला क्वेश्चन होता है शुक्राशय एवं प्रोटो प्रो प्रोस्टेट ग्रंथि का क्या महत्व है, ठीक है। प्रोस्टेट तथा शुक्राशय अपने स्राव मतलब तरल पदार्थ शुक्र वाहिनी में डालते हैं, जिससे से शुक्राणु एक तरल माध्यम में आ जाते हैं और इसके कारण इनका स्थानांतरण सरलता से होता है और साथ ही ये स्राव उन्हें पोषण भी प्रदान करते हैं। तो ये हमारा नाइन नंबर क्वेश्चन हो गया। अगर यहाँ तक आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक करके जाइएगा, बिना लाइक किए नहीं चाहिएगा कोई भी। प्लीज़ कोशिश कीजिएगा कि हम आप लोग को अच्छी तरह से कंटेंट कोशिश करते हैं देने का। अब अगला क्वेश्चन आता है, यौवनारंभ के समय लड़कियों में कौन से परिवर्तन दिखाई देते हैं? आपको पता है यौवनारंभ में लड़कियों में कौन कौन से परिवर्तन दिखाई देते हैं। जैसे कि यौवनारंभ के समय में अगर लड़कियों के स्तनों के आकार में देखिएगा वृद्धि होने लगती है तथा स्थान ग्रहण की त्वचा भी के रंग में गहरा होने लगता है थोड़ा सा, और इस समय क्या लड़कियों में रजोधर्म होने लगती है, जिसको हम लोग एमसी बोलते हैं, वो होने लगती है और इनकी आवाज़ में परिवर्तन, पतली आवाज़ हो जाएगी अर्थात तीखापन आने लगता है। तो ये ये सब परिवर्तन होता है कब? जब लड़की का यौवनारंभ प्रारंभ होता है। अगला क्वेश्चन आता है, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि माँ के शरीर में गर्भ गर्भावस्था में पोषण किस प्रकार प्राप्त होता है, भ्रूण में पोषण किस प्रकार प्राप्त होता है, ये चीज हम लोग को जानना है। तो आपको पता है माँ के शरीर में गर्भावस्था में भ्रूण को माँ के रुधिर से ही पोषण प्राप्त होता है, माँ का जो रुधिर है उसी से प्राप्त होता है। इसके लिए एक विशेष संरचना होती है जिसे प्लेसेंटा कहते हैं, जो कि एक तस्त्रीनुमा संरचना और एक गर्भाशय की भित्ति में धसी होती है। इनमें से भ्रूण की ओर के ऊतक में प्रवर्ध होते हैं। तो माँ के ऊतकों में रिक्त स्थान होता है, माँ के जो ऊतक होते हैं उसमें क्या होता है, रिक्त स्थान होता है, जो प्रवर्ध को आच्छाद आच्छादित करते हैं और ये माँ से भ्रूण को पोषण जैसे ग्लूकोज, ऑक्सीजन एवं अन्य पदार्थ को क्या होता है प्रदान करने हेतु एक वृद्धि क्षेत्र को प्रदान करता है। तो ये था इसका आंसर। अगला क्वेश्चन, और ये मेरा लास्ट क्वेश्चन है, और प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करके जाइएगा। तो यहाँ पे देखिए, यदि कोई महिला copper-t का प्रयोग कर रही है तो क्या उसकी यौन संचारण संचारण योग से रक्षा हो सकती है? देखिए, अगर कोई भी महिला है, अगर वो copper-t का उपयोग करता है तो क्या वो यौन संचारित मतलब यौन जिस तरह किसी प्रकार बीमारी से, एड्स वगैरह ये सब बीमारी से वो क्या बच सकती है? क्या उससे उससे उनको बचाता है? तो यहाँ पे देखिए नहीं, copper-t किसी महिला को यौन संचारित रोग से नहीं बचा सकती है, वो बचाती ही नहीं। सिर्फ ये क्या करती, गर्भ निरोधक रोग सहायक है। मतलब क्या होता है कि ये मतलब कि गर्भ गर्भ नहीं होने देने होने देता है, मतलब गर्भ धारण नहीं होने देता है, सिर्फ इसका ये काम है। ऐसा नहीं कि वो सिर्फ मतलब कि उनका बोल सकते हैं कि किसी भी एड्स वगैरह या तो किसी प्रकार जो यौन संचारित बीमारी होता है उनसे वो बचा सकता है। क्लियर? अगर यहाँ तक अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, और न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और किसी प्रकार से अगर आपको लगता नहीं समझ में आए तो यहाँ पे क्या कहते हैं कमेंट सेक्शन पे हमें कमेंट करके बताएंगे, और वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा। थैंक यू, तब तक के लिए बाय।